नमस्ते फ्रेंड्स, Om Shri Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे आलू का पराठा बिना स्टफिंग भरे, फिर भी हमारा पराठा बनेगा सुपर टेस्टी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिए हैं चार से पाँच आलू, उबले हुए आलू को हमने उबाल लिया है और छील लिया है। तो अब चलते हैं मैश करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे हमने लिया है फॉक चम्मच। तो अगर आपके पास फॉक चम्मच अवेलेबल है तो आप इससे मैश कर लीजिए, या तो आप पोटैटो मैशर से मैश कर सकते हैं। अगर ये भी अवेलेबल नहीं है तो आप हाथों से आलूओं को अच्छे से मैश कर लीजिए। आलू को हमें अच्छी तरह से मैश करना है, बिल्कुल चंक्स और गुठलियाँ नहीं रहना चाहिए। अगर आलू अच्छे से आप मैश नहीं करेंगे तो आपको पराठा बेलने में प्रॉब्लम आ सकती है। फिर यहाँ पे आलू को हम मैश करने के बाद चेक कर लेंगे। अगर एक आध चंक्स इसमें रह गए हैं तो हम इस तरह मैश कर लेंगे, या तो हम साइड में निकाल के रख देंगे। तो आलू अच्छी तरह से मैश हो गई है। अब हम आलू के स्टफिंग में डालेंगे मसाले। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हमने तीखी वाली मिर्च का इस्तेमाल किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही मिर्च डालिएगा। एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन डाल देंगे। दो पिंच यहाँ पे हम हींग डाल रहे हैं। हींग डालने से पराठे का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। फिर एक छोटी चम्मच डाल रहे हैं हम कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक तिहाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। इसी के साथ डाल देंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर यहाँ पे हम तीखी वाली इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। वन थर्ड कप धनिया पत्ती डाल देंगे। इसी के साथ हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच तेल। अब यहाँ पे हम लेंगे एक कप आटा। आटे को हमने छान लिया है अच्छे से। आटा छान ज़रूर आप छान के लिए, इससे क्या होता है कि आटे का जो कचरा वगैरह रहता है अच्छे से निकल जाता है। अब यहाँ पे हम आलू की स्टफिंग में आटे को डालेंगे। तो आटा हम पूरा एक साथ नहीं डालेंगे, पहले हम आटे को गूँथेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, हम आटा गूँथने के टाइम बिल्कुल हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। हम आलू के मॉइस्चर में ही आटे को गूँथेंगे। अगर हमें लगेगा तो हम जो आटा कप में बचा के रखे हैं उसको डाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आटा हमारा अच्छे से गूँथ गया है, हमें बिल्कुल ज़्यादा आटा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो हम इसको रखेंगे साइड में और इसको पराठा बेलने के इस्तेमाल में लेंगे। अगर आपकी स्टफिंग गीली है, आटा नहीं बन रहा है, तो आप उस आटे को डाल के भी आटा को गूँथ सकते हैं। तो आटे को हम रेस्ट में नहीं रखेंगे। अगर आप आटे को रेस्ट में रख देंगे तो आलू और नमक मिलके पानी छोड़ देंगे, आटा बहुत गीला हो जाएगा। तो आप इस आटे को रेस्ट में मत रखिएगा, तुरंत हम पराठा बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने आटे को ले लिया है चॉपर में, आप चौकी में भी बेल सकते हैं। तो इसको हम तीन भाग में डिवाइड कर लेंगे। आप चाहिए तो छोटे-छोटे पराठे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने लोई बना ली है। अब लोई को हम क्या करेंगे, सूखे जो आटा है उसमें हम लोई को लपेट लेंगे ताकि हमें पराठा बेलने में प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि हमने आलू के साथ आटे को मिक्स किया है तो थोड़ा सा ये गीला सा रहता है, चिपकता है, इसलिए आप अच्छे से लोई में आटे को लगाएं। तो यहाँ पे अच्छे से हमने लगा लिया है लोई को आटे में और पराठे को हम बेल लिए हैं। तो ये देखिए पराठा हमारा यहाँ पे बेल के कंप्लीट है।
तो अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से शेप में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम लेंगे एक नाइफ़ या चक्कू और उससे ये देखिए इस तरह हम पराठे को कट कर लेंगे। तो आप अच्छे से ध्यान दे के ही पराठे को कट करिएगा। तो ये देखिए कितने अच्छे शेप में पराठा लग रहा है ना। ये शेप का पराठा अगर आप सेक के बच्चों को दे के देंगे खाने के लिए तो बहुत ही खुश होते हैं। तो ये देखिए पराठा हमें थोड़ा सा थिक ही बनाना है, पतला नहीं बनाना है, थोड़ा सा मोटा रहेगा तो तभी खाने में अच्छा लगता है। तो चलिए पराठा यहाँ पे हमारा बेल के कंप्लीट है। तो चलते हैं हम इसको सेंकने के प्रोसेस में। तो गैस में हमने तवा रख दिया है, तवा अच्छे से गर्म हो गया है, तभी यहाँ पे हम तवे में पराठे को डालेंगे। पराठे हल्के से सिक जाएँगे इस तरह, तब पराठों को हम पलट देंगे इस तरह। पराठों के पलटने के बाद हम यहाँ पे पराठों को तेल से सेकेंगे। अगर आप घी से सेकना चाहते हैं पराठों को तो आपकी पसंद सेक सकते हैं। पराठों में जितना घी तेल लगाना है आप अपने पसंद के हिसाब से लगा सकते हैं। यहाँ पे हम थोड़ा कम कम तेल लगा रहे हैं पराठों में और पराठों को हम अलट पलट के चिट्टियाँ आने तक सेंक लेंगे। इन पराठों की खास बात है कि आप इन पराठों को सफ़र में ले जा सकते हैं, सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं। बहुत ही इजी तरीके से और आसान तरीके से पराठे बन जाते हैं। तो अगर आपको जल्दी पराठा बनाना है तो आप ज़रूर ये वाला पराठा, aloo paratha बनाइएगा, सभी को पसंद आएगा फैमिली को। तो पराठों को अलट पलट के हम अच्छे से चिट्टियाँ गोल्डन पड़ने तक पराठों को सेंक लेंगे। तो ये देखिए पराठे हमारे यहाँ पे सेकने लगे हैं, अच्छे से चिट्टियाँ पड़ने लगी हैं, आप देख पा रहे होंगे। तो बस हो गया, अलट पलट के पराठे हमारे सेक गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम जाली वाले बर्तन में निकाल रहे हैं। अगर आपके पास ये बर्तन अवेलेबल नहीं है तो आप एक थाली में टिश्यू पेपर रख के उसमें आप पराठों को निकाल सकते हैं। फिर इसी तरह हम सेकंड बैच के पराठों को सेंक लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे सेकंड बैच के पराठे भी हमारे सेक गए हैं, तो इनको भी निकाल लेंगे। लग रहे हैं ना बिल्कुल यम्मी और टेस्टी से। तो चलिए फिर हम पराठों का भी कर लेते हैं प्लेटिंग। हमने प्लेटिंग की है पराठों को दही और आम के अचार के साथ। इन दोनों के साथ खाने में पराठे का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो आप अपनी फैमिली को बनाइए, पराठे को खिलाइए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। फिर ऐसे ही मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।